जय श्री कृष्णा भक्तों। भक्तों, विनायक चतुर्थी के दिन विघ्नहर्ता श्री गणेश जी की पूजा अवश्य करनी चाहिए, कथा जरूर सुननी चाहिए। मान्यता है गणेश चतुर्थी के दिन कथा सुनने से भक्तों के समस्त कष्ट दूर हो जाते हैं। एक दिन भगवान भोलेनाथ स्नान करने के लिए कैलाश पर्वत से भोगवती गए हुए थे। महादेव के प्रस्थान करने के बाद मां पार्वती ने स्नान प्रारंभ किया। घर में स्नान करते हुए अपने मैल से एक पुतला बनाकर के उस पुतले में जान डालकर उसको सजीव किया। पुतले में जान आने के बाद देवी पार्वती ने पुतले का नाम गणेश रखा। पार्वती जी ने बालक गणेश को स्नान करते जाते वक्त मोक्ष द्वार पर पहरा देने के लिए कहा। माता पार्वती ने कहा, जब तक मैं स्नान करके ना आऊं किसी को अंदर नहीं आने देना। भोगवती में स्नान करके जब श्री गणेश भगवान शंकर जी आए तो श्री गणेश बाल रूप में उन्हें रोक लिया। भगवान शिव जी ने समझाने की कोशिश करी परंतु अंदर नहीं आने दिया। गणेश द्वारा रोके जाने पर भगवान शंकर जी ने अपना अपमान समझा। युद्ध हुआ और बालक गणेश का सिर धड़ से अलग कर वो घर के अंदर गए। शिव जी जब घर के अंदर गए, क्रोधित अवस्था में थे। देवी पार्वती ने सोचा भोजन में देरी की वजह से वो नाराज हैं। उन्होंने दो थालियां में भोजन परोस कर उन्हें भोजन करने का निवेदन किया। दो थालियां देखकर शिव जी ने पूछा, दूसरी थाली किसके लिए है? तब माता पार्वती ने जवाब दिया, दूसरी थाली पुत्र गणेश के लिए है जो द्वार पर पहरा दे रहा है। भगवान शिव ने देवी पार्वती से कहा, उसका सिर मैंने क्रोधित होने की वजह से धड़ से अलग कर दिया है। इतना सुनकर माता पार्वती दुखी हो गई, विलाप करने लगी, क्रोधित होकर के ब्रह्मांड का नाश करने लगी। उन्होंने भोलेनाथ से पुत्र गणेश का सिर जोड़ करके जीवित करने का आग्रह किया। तब महादेव ने एक हाथी के बच्चे का सिर धड़ से काटकर गणेश के धड़ से जोड़ दिया। अपने पुत्र को फिर से जीवित पाकर माता पार्वती अत्यंत प्रसन्न हुई। कहा जाता है जिस तरह से श्री गणेश को नया जीवन दान दिया, उसी तरह भगवान गणेश जी भी नया जीवन आरंभ के देवता माने गए और संसार में पूजनीय हुए। बोलो गणपति भगवान।